नमस्कार दोस्तों आपने चैनल पे देखा होगा कि हम अपने mutual fund के portfolio review करते हैं clients के, logo के, clients नहीं बोलूँगा, जो हमारे viewers हैं, उनका portfolio review हम free of cost करते हैं, ठीक है? और ये हम तभी कर पाते हैं, जो हमारे sponsors हैं उनकी वज़े से, तो इस video के sponsors हैं, A&Q app और इनके जो credit card हैं, उनके बारे में बात करेंगे, दो credit card हैं, और एक इनका prepaid card है, उसके बारे में बात करेंगे, इनकी website पर जाएंगे, और क्या-क्या फाइदे हैं, वो भी बात करूँगा, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ फाइदों के बारे में बात होगी, cost या जो चीज उसे comment delete हो जाते हैं, तो अगर आप एक, मतलब language, अच्छी language का use करते हुए, अपना experience लिखना चाहें, इस comment box में लिख सकते हैं, कि आपने अगर इस app को use किया है, या इस credit card को use किया, जिनके बारे में हम बात करने वाले हैं, तो definitely आपके comments कहीं नहीं जाने वाले, यहीं के यह रहेंगे, बस language सही होनी चाहिए, आप लोगोगी, तो चलिए screen पर चलते हैं, और देखते हैं, किस website के बारे में बात कर रहा हूँ, किस चीज के बारे में बात कर रहा हूँ, और यहाँ पर आ जाते हैं, हम anq.finance, यह website है, जो हम, मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ, और पाई कार्ड है, और जो आपको रुपे credit कार्ड मिलता है, जिससे आप UPI payments कर सकते हैं, और इस पे आपको क्या मिल रहा है, UPI spends, और आप अगर इससे 2000 रुपे की transaction करते हैं, तो आपको एक रुपया मिल रहा है, चार reward point मिल रहे हैं, लेकिन यह अच्छा क्यों है, उसके बार बड़ी चीज के लिए अच्छा लगा, कि आप online shopping करो या offline करो, आपको reward points मिलेंगे, और offline पे हमें कभी कुछ भी नहीं मिलता, कोई भी card यूज कर लो, एक पसेंट, आदा पसेंट, तो एक offline के लिए card होना बहुत जरूरी है, तो यह 5 card मुझे ठीक लग रहा है, और इसको इ prepared card यूज करेंगे, या कोई भी card यूज करेंगे, तो वो investment के रूप में मिलेगा, और क्या investment होगी, वो भी देख लेंगे, थोड़ा सा ये NQ Cash और ये इनका जो, ये जो prepared card की community है, ये बहुत ही जल्दी आने वाली है, लेकिन जो चीजें अभी इनके channel पे हैं, ये shopping वगेरा साथ में देख लेंगे, जो इनके website पे हैं, लेकिन अभी के लिए हम जाएंगे, बिलकुल ऊपर और बापीस देखेंगे, PI को सबसे पहले जो PI card था, इसको explore करेंगे, तो यहाँ पे ना एक negative चीज है, जो उसके बार में बात कर लेता हूँ, कि आपको सिर्फ फोर सिर्फ 2, 2,000 रुपीज की UPI payments के बदले ही cashback मिल रहा है, लेकिन सबसे अच्छी बात यह है, कि unlimited है, और uncap है, कि आप कई बार बड़ी UPI payment करते हैं, तो यह credit card बहुत सही साबित हो सकता है, जिस पे हमें कुछ भी नहीं मिलने वाला, वहाँ पे at least कुस तो मिलेगा, और अब आप रहने दोगे, तो वह बढ़ जाएगा, मैंने जब गोल्ड में मुझे कहीं से cashback मिला था, तो गोल्ड की value 65 थी, आज 72 के आसपास है, तो आपको मिलेगा कैसे, आप सिंपल सा देख सकते हैं, कि आपको इनकी app पे जाना है, इंस्टॉल कीजिए, KYC कीजिए, और आपको credit card मि आपको पूरा का पूरा गोल्ड के रूप में मिल रहा है, जो की बहुत बढ़िया बात है, क्योंकि मुझे ही लगता है कि जब 2-2-4-4-10-10 रुपे मिलते हैं, 5 रुपे मिलते हैं, तो वह कहीं भी use हो जाते हैं, और आपको एक investment के तोर पे मिलेगा, जो की अच्छी बात ह हैं, अब आगे चलते हैं, 5 में क्या है, यह आपको offline पे 200 रुपे भी आप spend करेंगे, तो आपको 6 रुपे मिल रहा है, 3%, offline transaction पे 3%, मतलब ही नहीं बनता कि आपको कहीं मिल जाए, हाँ, लेकिन और इसके जो charges हैं, वो 500 रुपीज हैं, तो इस चीज का ध्यान रखिएगा, ले मेरे हिसाब से, ठीक है, आपको एरपोर्ट लीमो मिल जाएगी, एरपोर्ट पे आपको launch access मिल जाएगा, और वो मैंने आपको बता है, रिटर्न, गोल्ड कोई या ANQ क्यों, आपको अंक कोई मिलेंगे, अंक बोलते हैं इस आपको, और वो भी uncapped, unlimited, आप कितना भी यूज क card है, has arrived, और इसको थोड़ा सा नीचे करते हैं, X card generated bounties और ये आपको एक portfolio बना के देदेगा, आपके cashback का, जिसमें आपको bitcoin मिल सकता है, मिल क्या सकता है, मिलेगा, मतलब लेकिन हाँ, वो जो reward point जितना मिल रहा है, जितना आप spend कर रहे हैं, उतना ही, ठीक है, उसके बदले लोड करेंगे, उतना आपके card में ये पैसा रहेगा, ठीक है, अब एक चीज़ बताऊँगा आपको, बहुत ध्यान से सुनना, जिससे आपको बहुत साधा फायदा मिलेगा, यहाँ पे आपको bt's point, digital gold और दो चीज़े और, जिसका आपको portfolio बना के दे दिया जाएगा, नी card ले लो, या फिर आप ले लो X card, अब देखो, मैं 5 को एक बार के लिए बीच में से हटा दूँगा, यह तो मुझे सिर्फ offline के लिए अच्छा लगा, कि अगर कोई इंसान offline transaction कर रहा है, बहुत जादा, कि आप लोग कई बार जैसे जाते हैं, तो आप अपने gym की fees दे रहे ह है, अगर कोई इंसान gym की fees दे रहा है, 20,000 रुपए, साल की, तो उसको सीधा सीधा 3%, 600 रुपए cashback मिल गया, और वो एक ही transaction में उसका सारा cover हो गया, साल की cost, उसके बाद जितना भी वो transaction करेगा, कोई बड़ी transaction कर रहा है, या आप कोई phone ले रहे हैं, UPI से, तो वो सारी UPI करेंगे, इस card को load करने के लिए, X card को, ठीक है, X card को आप load करेंगे, Pi card से, अब Pi card load हो गया, X card से, तो definitely उसमें फायदा आपको ये मिलेगा, कि यहाँ पे load करते वक्त भी आपको cashback मिल गया, और जब आप इस cash को use करेंगे, तो वो भी आपको एक benefit मिल जाएगा, hopefully आप लगेगी, अगर आप link से जाते हैं, तो